व नमस्का दुस्तो स्वागत है आपके आपका अपने चलनल में दोस्तों ये रही आपके TVS Radeon 2022 नुवड़ल डोस्तो इसकी इसकी विसिस्ता गया है इसमें दो वेरेंट आए और एक दूसरा बेरेंट आया हुआ हुआ है उसमें क्या हुआ है कि जो इसमें दी ऐ जी ड्रम Dual टोन बेरियेंट एक हाया हुआ इसमें है क्या ची इसमें सेग्मेंट मुल्टी कर रिवर्स एलसीडी क्लेश्टर बिद रियल टैम माइलेच इंडिकेटर देखने को मिलता है आटी एम आई दोस्तों यह इसकी खास्यत है बाकी गारी बहुत ही बढ़िया है मैं अभी इसमें पैस लता दूँँ आपका जो नॉर्म बेरेंट है उसका एक सोरूम पैस है बाकी गारी दोस्तों इससे क्या होता है कि बंदे को जो भी ड्यावर होता है राडर होता है उसको रियल टाइम माईले पता रखता रहता है तो दोस्तों यह जो है इसमें क्या है एक इंडिकेटर क्लॉक भी हमें देखने को मिलता है लो बैटरी इंडिकेटर देखने को मिलता है टॉप इसमें देखने को मिलती है तो यह सारे नीव फीचर से जो हमें इस समय टीवीएस रैडियोर में देखने को मिलेंगे टीवीएस इंटैली गो फीचर जो है उसके स्विचिज ऑफ ता इंजन जब भी आपका इंजन चला होता है बहुंता आइडियल मोड में होता है तो वह को मिलता है बाकी बात करें तो इसके पर्फॉमेंस की पर्फॉमेंस बहुत ही बढ़िया है यह इसमें सेग्मेंट में सबसे पहले चार्चिंग सॉकेट इसमें देखने को मिला था और अभी इसका जो LCD इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वह भी बहुत ही ज्यादा उसमें बन हुआ है और उसकी वाज़े से ज्यादा ही पॉबर्फुल हो चुकी है इसमें 109 CC का एंजिन देखने को मिलता है और इसका जो एंजिन है वो टेक्नलोजी प्रता है और 8.4 PS की पॉबर देता है तो दोस्तों इसका जो टैंक होता है वो 10 लीटर का होता है तो यह सारी विसस्ता है आप देखोगे यह आपकी टीवेस डैडियोन की रही और दूसे तरब आपका आप जानते हैं जिसमें के आपको यह वायक है उसमें कलर डिस्प्ले मिलता है लेकिन अब देखें कि हम कौन सी बाइक हमें लेनी चाहिए तो जब बात करें तो एक बाइक 110 CC किया एक बाइक 25 CC किये तो हम देखेंगे आपको अच्छा माले चाहिए तो आप टीवेस डैटन पर जाए और आपको और दोस्तों आपको एक अच्छा लुक चाहिए तो आप टीवेस डैटर पर जा सकते हैं दोस्तों दोनों ही गारियां बहुती बहतरी हैं और आज की लिट में बहुत भी बहुती ही बैसी Klick मातकरें बाइक है दो आप सिंगल में चाहिए और एक्तarken बाली बाइक चाहिए हो तो आप सब्सक्राइब पर जा सकते हैं दो उसके लिए आप साइट गॉच्वा है और आज तो आप को भी देख सकते हो राइडर की बात करें तो आपने सेग्मेंट में नमर बन है उसका भी 2022 का ने अपडेट कर दी गई है और उसका एक एडवांस बर्जन भी जल्दी आने वाला है तो आता है तो वह तो स्वान अल्ला होगा लेकिन कहीं हमें उसकी कोस्ट भी देखन लेकों मिलेगी तो रेडियों की बात करें तो इसका जो परफॉमेंस है बहुत ही जबर जसते इसका आप देखो कि बिल्ड क्वाल्टी बहुत ही बढ़िया इसमें कोई भी फाल्दू का इस्तेमाल बहुत कम किया गया तो दूसी तरब देखोगे कि टीवेस राटर में कुछ सामाल ले जाने के लिए या कोई ऐसी चीज रख लिए तो आपका टेंक का लोग को खराब हो जाएगा क्योंकि मेटल जाता है कोई भी सार्फ अब्जेक्ट हो लेकिन प्लास्टिक का मेटल है वह जल नहीं पाता है तो जाहत तक बात करें तीवेस राडर की तो टीव प्रश्च कर लिए वह बहुत ही ज्यादा एक्टेट कर रही है लोगों को लिए और उसकी वाइद से कोस्ट भी बढ़ गई है तो लेकिन अब यहां पर अप्टेटिशन देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि अभी इसका कोई भी अपडेटिटिवर्जिन आपर बर्जन नही देखने को मिलेगा वह दिपावली के बाद ही मिलेगा लेकिन अभी जो 222 का अपरेटिवर्जन है वह करके आ रहा है उसमें कुछ बिल्ट को इंप्रूब कर दी कि यह चार्जिंग लगा हुआ रहा है वह उसके बाद में उसको क्या प्रोटक्शन के लिए क्याप भी लग निकल जाएगा तो उसके बाद में कंपनी जो दिपावली के आसपासी निकाले प्रॉब्रम भी आई थी कि उसके पानी दिखाई दिखा था लेकिन वह क्यों थी वह उस चीछ को भी अब कंपनी ने इंप्रूब कर दिया गया तो अब ऐसी कोई दिकत देखने को नहीं मिल तो यह कावले तारीफ है और इसकी वएस से जो रेडियोन है जो कि बैसिक बाइक मन जाती थी आज की डेट में बहुत ही पावर्फुल हो चुकी है पर हां इसी की वैसे में बहुत ही जब इस देखने को मिलेगा टीवे सटनों का कंप्रिशन जो है वह स्पेंलर प्लस से है क्योंकि इसमें केवल पॉइप लिए उसकी वाइस से मालेज भी अच्छा देखने को मिलता है दूसरे आप चोड़े टार मिलते हैं तो इसलिए वहां में पर मैलेज आम को नहीं मिलता है करद देखने को मिलती है तो कुछ बैक्ट्स हैं याइसे जो क्या में रेडियोन में सब्सक्राइब करें तो यहां पर देखोगे जो अपने लुक के बारे में बाजी माले जाती है लेकिन टीबिएस रेडियों जो अपनी परफोर्मेंस के बारे में बाजी माले जाती है को मैं इस इस्तुम ट्रोर्म के बात करें बारे में अब ही आप पर सकता है वह अच्छे जो आपना व कर सकते हैं लो चेक कर सकते हैं उससे देखने को मिलते हैं दोस्तों इस घंना हिरे मिल्के आजजिए लेचलिए जाहिन नामस्कार